हे गाइस, देखो अब जो है कुछ penny stocks के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। कुछ penny stocks ऐसे हैं जो चल नहीं रहे सर, वो बहुत तेज़ी से दौड़ते जा रहे हैं, ऐसा है। तो मैंने सोचा कि उसके बारे में आप लोगों को यहाँ पर जानकारी दूँ। यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको कंपनी का नाम दिखा देता हूँ, Harmony Capital Service, ठीक है, हार्मनी कम Harmony Capital Service, ठीक है। 41.57 में आपको देखने को मिल रहा है। पिछले छः महीने में इसने जो है 250 परसेंट के लमसम रिटर्न निकाल के देने की कोशिश की है और पिछले एक सालों में 600 परसेंट, जो कि समझ लो कि काफ़ी अच्छा परसेंटेज है। और इस तरीके से सर ये अभी अभी तो समझो कि चलना स्टार्ट किया, पहले तो बीच में गिरावट भी देखने को मिला था, जो कि स्टॉक आधा गिर चुका था, 50-60 परसेंट तक गिर चुका था। थोड़ी सी जानकारी देता हूँ इस कंपनी के बारे में। फाइनेंस सेक्टर की है, ठीक है, फाइनेंस सेक्टर की है, जैसे कि इंटरेस्ट होता है ना, इंटरेस्ट लेना और बहुत सारे लीज पे दे रहा, तो मतलब मतलब रेंट, इंटरेस्ट, ये सारी चीज़ों के लिए ही काम करती है। बिल डिस्काउंटिंग के लिए काम करती है। तो मतलब एक जगह से मतलब बिल दिया जाता है कि हाँ भाई इतना इस हिसाब से पैसा दिया जाएगा, तो बैंक में जाके डिस्काउंट कर सकते हैं, तो यहाँ पर भी डिस्काउंट कर लेते हैं। तो ये लोग कुछ पैसा रख लेते हैं और उसके बाद उनको जो है दे देते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कंसल्टेंसी से रिलेटेड आपको देखने को मिल जाएगा, डिपॉजिट से रिलेटेड आपको देखने को मिल जाएगा, कैपिटल स्ट्रक्चर से रिलेटेड देखने को मिल जाएगा, लोन से रिलेटेड देखने को मिल जाएगा। और ये बहुत छोटी कंपनी है सर, केवल बारह तेरह करोड़ की कंपनी है, इतना छोटा कंपनी है, ऐसा है। तो केवल मैं आपको बोलूँगा कि स्टडी करने के लिए, केवल स्टडी करने के लिए ऐसा है करके, क्योंकि बहुत छोटी कंपनी है और कुछ भी हो सकता है करके। मतलब ये कंपनी बहुत बड़ा रिटर्न भी निकाल के दे सकती है, या फिर ये स्टॉक समझ लीजिए कि बहुत ज़्यादा गिरावट भी देखने को मिल सकता है, ऐसा भी हो सकता है। प्रमोटर्स के पास 73 परसेंट हिस्सेदारी है, प्रमोटर्स ने 18 परसेंट हिस्सेदारी बढ़ाई भी है, 18.6 परसेंट हिस्सेदारी प्रमोटर्स ने बढ़ाई भी है और जीरो डेट है। इसलिए मैंने सोचा कि देखो कंपनी फंडामेंटली मजबूत है, प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई भाई, ठीक है, प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी बढ़ाया और उसके साथ साथ कंपनी के पास जीरो आपको डेटा देखने को मिला, तो फिर टेंशन क्या है। कंपनी फाइनेंस सेक्टर में जिस तरीके से काम कर रही है, तो अगर यहाँ पर देखना होगा ना तो आ, क्या बोलते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आपको देखना होगा ना, तो आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जब भी आप देखोगे तो ईयर ऑन ईयर के हिसाब से देखो, क्वार्टर ऑन क्वार्टर मत देखो, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी को कुछ खास बेनिफिट देखने को नहीं मिलेगा। एक तो दस करोड़ की कंपनी है सर, हैं, और कुछ कुछ पैसा इनको डाइवर्सिफाई करके इन्वेस्ट किया गया है, और अभी मतलब ये कंपनी अभी अभी नई नहीं है, तो धीरे धीरे कभी कभी मतलब समझ लो कि ये लगभग जो है आठ लाख, तेरह लाख, थर्टी फोर लाख, इस तरीके से ये कभी थर्टी एट लाख का जो है ये लोग सेल्स जनरेट कर लेते हैं। और इनका उनमें से ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो मार्जिन होता है चालीस परसेंट होता है, साठ परसेंट होता है, इस तरीके से रहता है, कभी नेगेटिव में भी चल जाता है। तो अभी प्रॉफिट लॉस की बात नहीं कर सकते क्योंकि अभी बहुत छोटी कंपनी है। दूसरा जो देखने को मिला है डब्ल्यू ई पी सॉल्यूशन, ये जो कंपनी है ये आपको सर डिविडेंड भी निकाल के देती है। पिछले छः महीने में कुछ खास रिटर्न नहीं निकाल के दिया है, पिछले एक साल में भी कुछ नहीं है। एकदम देखिएगा ध्यान से तो ये साइडवे है, एकदम साइडवे, ये ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है। जितना गिरना था इस स्टॉक को समझ लो कि ये गिर चुका, जितना गिरना था चार सौ रुपये से गिर के आज के रेट में अगर आप देखोगे तो ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ में है। और सर ये बहुत सस्ता है, इसका पी भी अगर आप देखोगे तो केवल पंद्रह सोलह का है। और साथ में ये कंपनी तो आपको दो परसेंट का डिविडेंड ही निकाल के दे देती है, ऐसा है। और इसके प्रमोटर्स ने भी हिस्सेदारी अभी हाल फिलहाल में बढ़ाई है। और ये जो कंपनी है सर, ये IT sector में काम करता है। इसकी खास बात क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसकी खास बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये डिविडेंड देती है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ खास बात बताऊँगा तो आप बोले कि ऐसा हो ही नहीं सकता। चलिए कोई बात नहीं, कैसा है देख लेते हैं। पार्टनरशिप करके कंपनी काम करती है, ठीक है। डिजिटल मार्केटिंग के लिए भी जो कंपनी जो काम करती है। और सर इस कंपनी के क्लाइंट्स तो देखो, क्लाइंट्स कौन है? H D F C bank, H D F C bank, Wipro, सही है। ये बड़े बड़े आपको देखने को मिल जाएगा जो कंपनी है, गैलेक्सी, मेट्रो, तो ये बड़े बड़े जो कंपनी है ना सर, इनके क्लाइंट है। विप्रो कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं, एच डी एफ सी भी कोई छोटा मोटा आप देखने को नहीं मिल जाएगा, ठीक है। रेवेन्यू यहाँ पर देखो तो फिफ्टी फोर परसेंट ये रेवेन्यू करते हैं प्रोडक्ट को बेचकर, सेल्स या रेवेन्यू कुछ भी बोलो। सर्विस से फोर्टी फाइव परसेंट और वन परसेंट से अदर इनकम इनका आता है। और इतना ये कंपनी कमा लेती है, IT sector की किंग है कि सर ये आपको अच्छा खासा डिविडेंड भी देती है। और इस कंपनी के प्रमोटर्स ने भी शायद हिस्सेदारी बढ़ाई है क्या? नहीं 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 नहीं, ठीक है। इस प्रमोटर्स के पास 41.8 परसेंट है, लेकिन एक भी शेयर प्लेज नहीं है, जो कि समझो कि एक अच्छी खबर है। और इस कंपनी के पास जो डेट देखने को मिल रहा वो फाइव करोड़ का है। सौ करोड़ की कंपनी और पाँच करोड़ का डेट है, कुछ भी नहीं है सर उसके सामने, कुछ भी नहीं है। उनसे ज़्यादा तो कंपनी मुझे लगता है कि बैलेंस शीट में रिजर्व लेके चलती है, ट्वेंटी वन करोड़ का रिजर्व है, ट्वेंटी वन करोड़ का रिजर्व है और नाइन्टी फाइव करोड़ का कंपनी लमसम अगर हम देखें तो सर कंपनी अपने पच्चीस से तीस परसेंट तो समझो कि कंपनी अपना जो है वैल्यू लेके चल रही है, ऐसा है करके। तो मैं बोलूँगा इस कंपनी के बारे में जानकारी लीजिए, देखिए बहुत सारे ऐसे जो छोटे-छोटे स्टॉक हैं वो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कर रहे हैं, और वो भी IT sector का। IT sector में केवल छोटे-छोटे स्टॉक ही हैं जो अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हैं, ऐसा है। तो कुछ-कुछ penny stock दौड़ नहीं रहे, चल नहीं रहे, दौड़ रहे हैं सर, दौड़ रहे हैं। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर डीमेट अकाउंट फ्री रहेगा, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।